हेलो गाइज मैं हूँ आसेस आप दुनिया में किसी भी जगा पर चले जाओ आपको कुछ ना कुछ रोचक बाते या चीजे देखने को या सुनने को मिलेगी जो की एक आम बात होता है आज ऐसे ही हम लोग कुछ रोचक बाते जानेंगे भोटान के बारे में भोटान जो की एक लैंडलोक्ट देश है जो की पाहडों की इर्दगीत बसा है 1960 तक दुनिया के दूसरे देशों से भोटान ने खुद को दूरी बनाए रखा था वो इसलिए क्योंकि ये देश परवत स्रुंखला से घीरा हुआ है आज हम ऐसे ही कुछ रोचक बाते जानेंगे भोटान के बारे में तो चलिए सुरो करते हैं Most Dangerous Road in the World तुनिया के कुछ गिनेचुने खतरनाक रस्तों में से भोटान भी आता है जहांके रस्ते बहद ही खतरनाक होती है क्योंकि ये रस्ते 7500 मिटर उपर है और बहद ही खराव रस्ते होने के कारण ये रस्ते और भी भयानक और खतरनाक बन जाते हैं जहांपे आपको जगे जगे ड्राइब स्लो का बोर्ड देखने को मिल जाएगा स्मोक डोजन्ट एलाओ 2019 में साधरन सभी देश में सिगरेट एक आम बात हो गया है मगर इसे हमारे स्वास्थफर बुरा असर पड़ता है लेकिन इसके आदतों ने सारे लोग खुद को छुड़ा नहीं पाते हैं आज दुनिया भर के कहीं सारे देश हेल्थ क्यार को लेके गंबेर हो रहे हैं जिसके कारण से कहीं बड़े बड़े देश सिगरेट को लेके बड़े बड़े नियम बना रहे है या फिर सिगरेट को ब्यान कर रहे है जिनमें हमारा भारत भी सामने है जहां बेचे हुए सिगारेट के डब्बे में बड़े बड़े अक्सर में लिखा हुआ है Smoking is Ingerious to Health लेकिन इसे बूरी अदद से भूटान ने अपने लोगों को बचा के रखा है जहां पर ना आप सिगारेट पी सकते हो और ना ही खरी सकते हो अगर आपको सिगारेट पीते हुए या खरीते हुए पकड़ेगे तो आपको फाइन लग सकता है और साथ में आप जेल भी जा सकते हैं इसलिए धुम्रपान ना करे और ना करने दे Plastic Bag Air Pan in Bouton बातावरन को प्रदुसित करने में Plastic का भूमी का आज की दौर में एक आम बात हो गया है जिसे छोटे से लेके बड़े देश सभी इस्तमाल करते हैं ये सोचे भी ना कि ये बातावरन को कितना जहरीला बनाता है लेकिन 1999 में भूटान में Plastic को पूरी तरह ब्यान किया गया है जिसे भूटान में Plastic से बातावरन प्रदुसित नहीं होता अगर आप Plastic यूज करते हुए भूटान में पकड़ेगे तो आपको फाइन देना पर सकता है भूटान प्रिफर हापिनेस और वेल्थ दुनिया भर में सभी देशों में आपको एक वर्ट सुनने को मिल जाएगा यान GDP यानि Gross Domestic Product जो कि उस देश का Economy के सहरे वो बताता है मगर भूटान में GDP को रिप्लस करके G.N.H. बनाया गया है यानि Gross National Happiness क्योंकि ये भूटान में खुशियों को पेशों से ज्यादा इहनित दिया जाता है mandatory to wear the national dress भूटान के संस्कुति और परंपरा इसे है कि भूटान में लोग उनके राष्ट्रे पोसाथ पहनना आनिपारियों होता है चाहे वो कोई भी हो उनके राष्ट्रे पोसाथ में से लड़कों के लिए घो और लड़कों के लिए कीरा किसम का कपड़ा होता है क्योंकि ये देश एक बुदिष्ट देश है इसी वज़े से ये अपने संस्कुति को अपने जिन्देगी की एक एहम हिस्दा मानते है भूटन में अठा से ज्यादा उंची चोटिया हैं जो कि सत हजार मेटर से ज्यादा उंचाई पर है ये काफी है दुनिया भर के परवतारोहियों को अकरसित करने के दिये क्योंकि दुनिया भर के परवतारोही यानि हर साल आते हैं इस रोमांचे सफर में मगर मैं आपको पता दूँ जहां इतने सारे इंची चोटिया पाए जाता है वहीं भुटन के सक्कारद्वारा यहां मांटेन क्लाइविंग के लिए पावन्द ही लगा गया है भुटन निशनल अनिमल लोक लाइक मिक्स बिट्विन गोट और यक भुटन के राष्ट्रे पसू एक अजीब दिखने वाला कैरी के टुरियूस्ट जानुवर है जो कि एक बिल्कुल याक के सरीड और बकरी के सिर्ज जैसा दिखता है और इसका नाम टकेन है आखिर में एक दिन में 49,632 पेड लगाने का रिकाउड भी भुटन के नाम पर ही है है फेंट्स यह वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में बताए और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सेर कीजिए और हाँ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू